हेलो नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका आज के मुख्य समाचार की वीडियो में जियां दोस्तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी सुबह से लेकर शाम तक की सारी की सारी बड़ी खबरें मुख्य समाचार ब्रेकिंग न्यूज अपडेट्स के रूप में तो दोस्तो आपसे रेक्वेस्ट है इस वीडियो को ज़दा सज़दा लाइक और शेर करें तो दोस्तो सीधे चलते हैं आज की पहली बड़ी खबर की ओर चंद्रियान दो लेंडर विक्रम की मिशन लाइफ हो रही है खत्म संपर्क का आखरी दिन है आज जियां दोस्तो चंद्रियान दो मिशन के तहट चांद पर भेजगए विक्रम लेंडर और प्रग्यान रोवर से भारती अंतरिक सनुसंदान संगठन इसरो के विग्यानिकों का संपर्क अभी तक नहीं हो पाया है 22 जुलाई को लॉंच किये गए चंद्रियान दो मिशन के तहट 7 सितंबर को विक्रम लेंडर को चांद की सतह पर लेंड कराया जाना था लेकिन चांद की सतह से कुछ किलोमेटर उपर ही उससे संपर्क तूट गया था अब आज विक्रम ब्लेंडर से संपर्क का अंतिम दिन है अगर आज इस रोगे विग्यानिक उसमें सफल नहीं हो पाए तो शायद उससे कभी संपर्क ना हो पाएगा इसके पिछे का कारण है कि इसकी मिशन लाइफ महद 14 दिन की थी जो की आज खत्म हो रही है इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का शेर मार्केट ने तोड़ा अपना ही रिकोर्ड रच दिया इतियास पहली बार 2284 अंक उचला जहां दोस्तों वित्मंत्री निर्मला सितर रमन की तरप से कॉर्प्रेट टेक्स में कटोती होने और केपिट कारोबारी शत्र के अंत्य तक जारी रहा इसके साथ शंशक ने अपना नाम एक और रिकोर्ड दर्ज कर लिया कारोबारी सत्र के दोरान दोहपैर करीब धाई बजे तक सेंसेक्स ने पिछले सभी रिकोर्ड तोड़ते हुए 2284.55 अंक की तेजी हांसिल की यह एक दिन में अ दोस्तों महरास्ट में होने वाले विदानसवा चुनाओं में बीजेपी और सीवसेना के बीच गटबंदन कर पर पार्टी प्रमुक उद्दव ठाकरे ने शुकरवार को प्रेस कॉन्फरेंस की इस दोरान उन्होंने कहा कि सीवसेना और बीजेपी के गटबंदन में किसी है कि कोई दिक्कत नहीं है दो दिन के भीतर सीटों के बटवारे पर फैसला हो जाएगा इसके बाद दोस्तों रुख करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का हाउडी मोधी इवेंट के विरोध के लिए कंगाल पाकिस्तान मांग रहा है चंदा बनाया फरजी अकाउंट ज अमेरिका के राश्पती डोनाल टरम भी इस इवेंट में मुझूद रहेंगे पाकिस्तान हाओडी मोधी इवेंट का विरोध कर रहा है इस इवेंट का विरोध करने के लिए कंगाल पाकिस्तान सोशल मीडिया पर फरजी अकाउंट बना कर चंदा मांग रहा है दोस्तों न सिर्फ अमेरिका में रह रहे पाकिस्तानियों को विरोध प्रदशन के लिए जुटाया जार आए बलकि डोनेशन भी मांगी जार रही है इसके बाद दोस्तों रुख करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का पाकिस्तान ने चात्राओं के लिए बुर्का पहनने पर पाबंदी हटाई तो मंतरी और धर्म गुरु हो गए गुस्सा जियां दोस्तों पाकिस्तान के खेबर पक्तूनख्वा प्रांत में चात्राओं के लिए बुर्का या अबाया को अनिवार्रे करने के फैसले को रद्द किया जाना देश के राजनेताव धर्म गुरु को रास नहीं आया है उनका कहना है कि इस पैसले को फिर से बहाल किया जाए खेबर पत्तूनख्वा प्रांत में चात्राओं के लिए बुर्का पहनना अनिवार्रे कर दिया गया था इस पैसले के समर्थन में आवाजें उठी थी लेकिन विरोध में उठी आवाजें ज़ादा मुखर थी देशवर में इस पैसले की आलोचना के बाद प्रांत की सरकार ने इस से जुड़ी अधिसूचना वापस ले ली सरकार की तरफ से कहा गया है कि यहाँ पैसला जरूरी नहीं था और इसे मुख्य मंतरी से पूछे बगेर लागू किया गया था इस पर दोस्तों पाकिस्तान के कुछ नेता और धर्म गुरू भड़क गए हैं इसके बाद दोस्तों रुख करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का चार साल में सबसे जादा महंगा हुआ प्याज एक दिन में एक हजार रुपे प्रतिक क्विंटल बढ़ गई कीमतें जियां दोस्तों देश के सबसे बड़े होलसेल प्याज मार्केट लासल गाउं एपी ऐसी में बीते गुरू आर को प्याज के भाव में एक हजार रुप बीते चार सालों के उच्चितम इस्तर पर पहुँच चुका है गुरुवार शाम को बाजार में प्याज का भाव 4,500 रुपे प्रतिक क्विंटल के पार जा चुका है वहीं दोस्तों बात करें खुर्दुरा प्याज मुल्यों के तो खुर्दरा प्याज के मुल्ये 40 प्याज कर 60 रुपे प्रती किलो तक बिक रहे हैं और कीमते लगातार बढ़ती जा रही है इसके बाद दोस्तों रुख करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का पाकिस्तान इस्तित बलुचिस्तान के एक नेता ने कहा प्रदान मंत्री मोदी जी पाकिस्तान हम पर 70 सालों से हत्याचार कर रहा है हमें आजाद कराईए जिया दोस्तों बलुच नेता और मानवधिकार कारे करता अश्रफ बलूच ने प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी के जनम दिन पर उनसे आगरह किया है कि वह सभी अंतरास्टिय मंचों पर बलुचिस्तान में हो रहे अत्याचारों का मुद्दा उठाए असरफ बलुच ने ट्वीटर पर मोदी को जनम दिन की शुब कामनाय देते हुए कहा कि प्रदान मंतरी मोदी जी जनम दिन की शुब कामनाय कृप्या बलुचिस्तान के शोशित लोगों को मत भूलियेगा मुख लोगों की अवाज बने संयुबत राष्ट समिट सभी मंचों पर बलुचिस्तान का मुद्दा उठाईए उन्होंने कहा कि बलुच भी इंसान है और उन्हें भी अपनी जमीन पर आजाद रहने का अधिकार है इसके बाद दोस्तो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है आज के मुखे समाचारों में मौसम समाचार मौसम विभाग ने इस राज्य के लिए जारी किया रेड अलर्ट जियां दोस्तो तो जाने आज के मौसम समाचार लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करना चाओंगा यदि आपको हमारी नीज़ भी तक पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दे अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाईग भी कर सकते हैं लेकिन दोस्तो लाइक ओ डिसलाईग कर के अपना वोड जरूर दीजिए क्योंकि दोस्तो यही हमारी महनेत का फल होता है और अगर आप लाइक और डिसलाइक करेंगे तो मैं पता चलेगा कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई है या नहीं तो दोस्तो जल्दी से जान लेते हैं आज के मौसम समाचार दोस्तो भारतिय मौसम विज्यान भाग याने की इंडियन मेटलोजी डिपार्टमेंट ने अपने ताजा बुलेटन में जानकारी देते हुए बताया है कि मद्य महरास्ट विदर्ब, कोकड, गोवा, आंध्रप्रदेश के तटिये हिस्से पूर्वी उत्रप्रदेश, अंडमान और निकोबार, दीप समुह, गुजरा, तेलंगाना, करनाठक और तमिल नाडु के कई हिस्सों में भारी बारिश की संभावना है इसके साथ ही मौसम विभाग ने मद्य भारास्ट के लिए रेड अलट जारी किया है मौसम विभाग के रिपोर्ट के अनुसार अंडमान और निकोबार में बारिश के साथ ही तेज हवाईं चलेंगी जिनकी स्पीड पचास से साथ किलोमेटर प्रती घंटा तक हो सकती है वहीं दोस्तों ओरिसा के कुछ हिस्सों में बिजली गिरने की भी संभावनाय जताई गई है वहीं दोस्तों मौसम विभाग के अनुसार पूरे देश में अब तक मानसून में सामानने से 4% जादा बारिश हो चुकी है इसके बाद दोस्तों रुक करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का लगातार तीसर दिन पैट्रोल डिजल के भाव में आई जबरदस्त तेजी जानिये आज के भाव जिहां दोस्तों सौधी अरामको पर ड्रोन हमले के बाद तेल किया पूर्ती घटने से घरेलू बाजार में पैट्रोल डिजल के रेट में लगातार व्रदी दर्ज की जा रही है दोस्तो बात करें आज के पेटरोल डीजल के बहओ की तो दोस्तो आज भी राष्टराजदानी दिल्ली में पेटरोल 29 पैसे प्रति लिटर महँगा होकर 72 रुपे 81 पैसे प्रति लिटर पर पहुँच गया वहीं डीजल 19 पैसे की वरद्दी के साथ 66 रुपे एक पैसा प्रती लिटर के इस तर पर पहुँच गया इसके बाद दोस्तो रुख करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का सोना लगातार तीसरे दिन हो गया सस्ता जिहां दोस्तो सोने के भाव में लगातार तीसरे दिन गिरावट आई है दोस्तो आज की बात करें दिल्ली के सराफा वाजार की तो दिल्ली के सराफा वाजार में आज सोना 270 रुपे सस्ता होकर 38,724 रुपे प्रती 10 ग्राम पर बंद हुआ वहीं दोस्तो दूसरी और चांदी के भाव में भी 380 रुपे की गिरावट दर्ज की गई है और अब चांदी 47,310 रुपे प्रती किलोगराम पर पहुँच गई है इसके बाद दोस्तो रुख करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का ममता बैनर्जी ने की गरहम मंतरी अमिर्शाह से मुलाकात एनर्सी को लेकर सोपा पत्र जिया दोस्तो पशे मंगाली मुख्यमंतरी ममता बैनर्जी ने गुरुवार को दिल्ली में केंद्रिय गरहम मंतरी अमिर्शाह से मुलाकात की ममता बैनर्जी ने इस दोरान रास्टेन नागरिक रजिस्टर से सम्मंदित एक पत्र भी सोपा ममता बेनर्जी ने अमिशाह से मुलाकात के बाद मीडिया को बताया मैंने ग्रह मंतरी अमिशाह को एक पत्र सोपा जिसमें उन्हें बताया कि NRC से छूटे हुए 19 लाक लोगों में से कई हिंदी भाशी, बंगाली भाशी और इस्थानी असमी लोग हैं इसमें से कई वास्तविगमत दाताओं को छोड़ भी दिया गया है, इस पर गोर किया जाना चाहिए मैंने एक अधिकारिक पत्र भी उन्हें सोपा है वहीं दोस्तो आगे ममता बेनर्जी ने कहा कि केंदर में बीजेपी की दोबारा सरकार बनने के बाद हमारी बाच्चीत नहीं हुई थी, इसलिए ग्रह मंतरी अमिश शाह से मिलने आई थी दोस्तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, इस से पहले ममता बेनर्जी पीम नरंदर मोदी से भी मुलाकात कर चुकी है इसके बाद दोस्तो रुख करते हैं आज की अगली बड़ी खबर का केंदर के रोक लगाने के बाद ओनलाइन इस सिग्रेट बिक्री पर FDA का नोटिस जियां दोस्तो सरकार की तरफ से देशवर में इस सिग्रेट और इस हुका पर रोक लगाए जाने के एक दिन बाद महरास्ट फूड एंड ड्रक्स एड्मिनिस्ट्रेशन ओनलाइन सिग्रेट बिक्री पर नोटिस जारी कर चुका है FDA की तरफ से दिये गए नोटिस में कहा गया है कि ओनलाइन इस सिग्रेट की बिक्री करने वाली कमपनियों के खिलाफ कड़ा कदम उठाया जाएगा तो दोस्तो यह थे आज के मुखे समाचार अगर दोस्तो आपको वीडियो पसंद आई है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल हिंद न्यूज को लाइक शेर और सस्क्राइब जरूर करें और अगर दोस्तो आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी जानकर ही चाहिए या फिर किसी चीज़ का आप स्पेशल न्यूज चाहते हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताए दोस्तो आपकी मनोकामना जरूर पूरी की जाएगी धन्यवाद वंदे मातरम जे हिन जे भारत